हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आई टू स्टडी टीम पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं DCA first semester PC package के sample paper with answer, answer के साथ देखने वाले हैं दोस्तों। तो चलिए आज हम स्टार्ट करेंगे। वैसे मैंने फंडामेंटल के आपको बता दिए हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यूनिट वाइज बता दिए मैंने आंसर्स के साथ। वो अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी तो आप डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप देख सकते हो। आज हम PC package देखने वाले हैं, यूनिट वाइज unit 1 से 5 तक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं PC package की unit 1 का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पहला है आपका विंडोज 8.1 से आप क्या समझते हैं, इसकी विशेषताएं आपको बतानी है। विंडोज के 8.1 क्या है इसके बारे में आपको जानकारी देनी है, इसकी विशेषताएं आपको यहाँ पे बतानी है। इसके बाद आपका सेकंड क्वेश्चन आता है, मैंने बताया था आपका एक पैटर्न होता है, इस प्रकार क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं। निम्न को समझाइए, math input panel, calculator, disk clean up और डिस्क डिफ्रैगमेंटर। इसके बाद आपको अथवा में दिया गया है विंडोज 8.1 में log in, log out, hibernate और शट डाउन कैसे करते हैं। तो आपसे देखिए यहाँ पे चार क्वेश्चन हैं, चार टॉपिक हैं जो कंबाइन करके आपको दिए गए हैं। तो इसके बाद आपका रहेगा अगला क्वेश्चन, विंडोज़ 8.1 में अपने कंप्यूटर को वायरस से कैसे आप सुरक्षित रख सकते हैं। आपसे वायरस से संबंधित भी क्वेश्चन आते हैं, वायरस क्या होता है, वायरस हमारे फ़ोन या कंप्यूटर या लैपटॉप में कैसे, अ, घुस जाता है, कैसे उसमें चला जाता है, आपसे इस प्रकार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इस वायरस से बचने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इस प्रकार के के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। दोस्तों आपने एक चीज़ नोटिस की होगी, यहाँ पे आपका unit 1 में आपको विंडोज़ 8.1 दिख रहा है, एक क्वेश्चन आप यहाँ पे हो गया, आपसे तीन क्वेश्चन आपके विंडोज़ 8.1 के ही हैं। तो आप समझ सकते हो यहाँ पे विंडोज़ 8.1 बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको इसको बहुत अच्छे से याद करनी है। तीन क्वेश्चन unit 1 में तीनों क्वेश्चन आपके, उम, विंडोज़ के थे, आप देख सकते हो चार क्वेश्चन में से तीन क्वेश्चन आपके विंडोज़ के हैं। तो आपको विंडोज़ रट लेना है, एकदम पूरा आपको याद करना है, तो इसको अच्छे से याद कर लें। इसके बाद हम यूनिट सेकेंड देखते हैं। Unit sec-, second M S Word 2013 से आप क्या समझते हैं, पुराने वर्जन से किस प्रकार भिन्न है। हर, हर टाइप का वर्जन रहता है हर सन का। तो एम एस वर्ड 2013 का उन्होंने पूछा है, आप क्या समझते हैं इससे, ये पुरानी वर्जन है 2012 2010 का, तो ये किस प्रकार भिन्न है, 2008 2010 के वर्जन से किस प्रकार भिन्न है। इसके बाद आपका अगला रहेगा एम एस वर्ड 2013 में पेज और पैराग्राफ फॉर्मेटिंग को आपको समझाना है, पेज और पैराग्राफ फॉर्मेटिंग को आपको एक्सप्लेन करना है। तो यहाँ पे आपको दो पूछे गए हैं एक क्वेश्चन में। इसके बाद आपका अगला आ जाएगा इसके अथवा में निम्न को समझाइए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको इसको करना है। और जो कि इस प्रकार के क्वेश्चन होते हैं ना, निम्न को समझाइए, तो इसको आपको इसको इसमें आपके चार पांच क्वेश्चन कवर हो जाते हैं। तो देखिए bullets and numbering, header and footer, footer, M S Word 2013 page view और एम एस वर्ड 2013 में टेबल बनाना, टेबल क्रिएट करना। यहाँ पे चार टॉपिक, चार आपके पॉइंट हैं, चार टॉपिक हैं, इनमें से आपको दो या तीन टॉपिक आपको पेपर में हंड्रेड परसेंट को देखने को मिल जाती हैं। तो आपको इस प्रकार क्वेश्चन थे, देखो हमने यहाँ पे देखा था कि निम्न को समझाइए इस प्रकार की, आपको इनकी पूरी कंप्लीट करना है, इनके अगल क्वेश्चन भी बन के आ सकते हैं। आपसे पूछ लिया डिस्क क्लीनअप क्या है, इसको समझाइए, सोलह नंबर में आपसे यही टॉपिक पूछ सकते हैं वो, या इस प्रकार आपको क्वेश्चन आते हैं तो उसमें आपको दे दिया जाता है। तो आप इन्हें अच्छे से याद कर लें, इसमें आपके बहुत सारे क्वेश्चन कवर हो जाते हैं। चार क्वेश्चन यहाँ से कवर हो गए, चार क्वेश्चन वहाँ से हो गए, तो इनमें से बहुत सारे क्वेश्चन आपको पेपर में देखने को मिलते हैं। इसके बाद हम अगला यूनिट देखेंगे, यूनिट तीन, एम एस वर्ड दो हज़ार तेरह में मेल मर्ज की, की प्रक्रिया को आपको बताना है, मेल मर्ज कैसे करते हैं। दोस्तों अगर आपने प्रैक्टिकल किया होगा, मतलब कंप्यूटर में आपने करके देखा होगा, मेल मर्ज करके देखा होगा, तो आपको इसको समझने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, आपको बहुत ईजी लगेगा। अगर आप ट्वेंटी से पढ़ रहे हो या किसी नोट से पढ़ रहे हो, आपने कभी भी मेल मर्ज का प्रैक्टिकल करके नहीं देखा तो आपको बहुत प्रॉब्लम होने वाली है। तो आपको ऐसा लगेगा आपको रट रटना पड़ेगा उसको, आपको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि इसमें स्टेप बाय स्टेप होती है कि हमें इस फंक्शन में जाना है, इस की को दबाना है, फिर ये करना है, तो पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको प्रैक्टिकल होता है बिल्कुल। अगर आपने इसको, आपके पास एक और एक और ऑप्शन है, अगर आपके पास मतलब कंप्यूटर नहीं है, आपको प्रैक्टिकल आपने नहीं किया, तो आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो कि एम एस वर्ड दो हज़ार तेरह मेल मर्ज करने की प्रक्रिया को आप समझाइए। यूट्यूब पे आप सर्च करोगे तो बहुत सारी वीडियो आपको ऐसी मिल जाएंगी जहाँ पे वो आपको कंप्यूटर में मेल मर्ज करके बताएंगी। तो उससे क्या होगा, आपको स्टेप बाय स्टेप याद रहेंगी कि इसके बाद ये करना है, इसके बाद ये करना है। आप याद करा भूल सकते हो, पर आप वीडियो देखते हुए जो वो आपको बोल कर बताएंगे, आपको पता ही है कि जो हम चीज़ सुनते हैं या जो दृश्य हम देखते हैं वो आप इतनी आसानी से नहीं भूल पाते, जो कि हम मौखिक याद करते हैं वो ज़्यादा आसानी से भूल जाते हैं। तो आप वो वीडियो एक या दो बार देखोगे ना, आपको समझ में आएगा। आपको पेपर में अगर क्वेश्चन आ गए तो आप पूरा याद करने का आपको जरूरत नहीं है, आप वहाँ से लिख सकते हो। स्टेप बाय स्टेप ही लिखना होता है कि पहले इंटर की दबाएँ, फिर इस इस विंडो को ओपन करें, यहाँ पे जाएँ, वो करें, स्टेप बाय स्टेप ऐसा ही प्रैक्टिकल है जी। तो आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो, आपको बहुत सारे चैनल यहाँ हैं जो वीडियो बनाते हैं, तो आपको वहाँ पे मिल जाएगा। आप ये करके ज़रूर देखें। आप किसी भी टॉपिक को कि एम एस वर्ड में आपको कुछ भी या पावर पॉइंट में कुछ करना है, आप किसी भी प्रकार का कुछ भी हो जो प्रैक्टिकल हो, तो आप उसे सर्च कर लेंगे, यूट्यूब पे आपको मिल जाएगा। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन रहेगा एम एस वर्ड दो हज़ार तेरह में फाइंड और रिप्लेस को आपको समझाना है। आप ये भी सर्च कर सकते हैं कि फाइंड और रिप्लेस कैसे होता है एम एस वर्ड में। कुछ भी आपको समझ में नहीं आ रहा क्वेश्चन जो आपको याद नहीं हो रहा, जिसमें आपको कठिनाई आ रही है, वो आप सर्च कर सकते हैं। इससे आपको एक देखने को मिलेगा कि कैसे होता है, इससे आपको एक आइडिया लगेगा कि प्रैक्टिकल में होता कैसा है, क्योंकि हम डॉक्यूमेंट बनाते हैं उसी में काम आता है मेल मर्ज करना, फाइंड रिप्लेस, पूरा टेबल बनाना, रो बनाना, उनकी हाइट बढ़ाना।
पूरा इसी प्रकार आपका रहेगा। इसके बाद हमारा दसवां क्वेश्चन आता है एम एस वर्ड 2013 में डॉक्यूमेंट में फुटनोट और एंड नोट का प्रयोग कैसे कर सकते हैं, करते हैं। एंड नोट और फुटनोट ही बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपको पूछा जाता है। ये आपसे यहाँ पे भी दे दिए, दे देते हैं, ज़्यादातर हम क्वेश्चन पूछा जाता है निम्न को समझा, यहाँ पे एंड नोट फुटनोट दे दिया जाता है, तो आप ये अच्छे से कर लें। जो क्वेश्चन मैं आपको बता रही हूँ वो आप एक बार अच्छे से पढ़े जरूर लें, आपको पेपर में देखने को मिलेंगे। इसके बाद आपका आता है जे, जे क्वेश्चन तो मैंने आपको बताया कि ये आपको पूरा करना है, इनमें से बहुत सारे क्वेश्चन आपको मिलती हैं। स्मार्ट आर्ट है आपका, बहुत ही यूजफुल है, इंपॉर्टेंट है, आपको इसको करना है। Insert clip, clip art, use screenshot, ये आप ज़रूर कर लें। स्क्रीनशॉट किस प्रकार आप करोगे, स्पेल चेक क्या होता है, ये आपको पूरा पढ़ना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आपका unit 4 आता है, बारहवां क्वेश्चन, एम एस एक्सेल 2013 से आप क्या समझते हैं, वर्कबुक और वर्कशीट में क्या अंतर है। अगर आप हमसे पहले से जुड़े हैं I T study team से तो आपको पता ही होगा, वर्कबुक और वर्कशीट मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन किया है, इनके आंसर्स को मैंने बताया, इनके अंतर मैंने आपको बताए हैं, पूरे नोट्स प्रोवाइड करवाए हैं। अगर आपने अभी तक I T study team को सब्सक्राइब नहीं किया था और अगर आप नहीं जुड़े हैं तो आपको आप चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट एक बार चेक जरूर कर लें दोस्तों। आपको डीसी फर्स्ट सेमेस्टर करके प्ले लिस्ट दिखाई देगी, उसमें डीसी फर्स्ट सेमेस्टर के तीनों subject फंडामेंटल, PC package और एम एस एक्सेस के तीनों सब्जेक्ट के इम्पोर्टेंट जो भी कुछ क्वेश्चंस हैं, उनके आंसर्स हैं, कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं जो हमने समझाए हैं, तो वो सब कुछ आपको वहाँ पे मिलेगा। और आप एक बार डिस्क्रिप्शन में चेक जरूर कर लें, मैं आपको वहाँ पे लिंक प्रोवाइड करवा दूंगी ताकि आपको पूरा, उम, कुछ वीडियो है जिससे संबंधित वो आपसे मिस ना हो। इसके बाद हम अगला देख लेते हैं, तेरहवां क्वेश्चन है एम एस एक्सेल 2013 में निम्न को आपको, उम, समझाना है। एम एस वर्ड दो हज़ार, एम एस एक्सेल 2013 में, sorry, insert row and column, हम कॉलम और रो को इंसर्ट कैसे कर सकते हैं। उम, इसके बाद आपका आ जाता है डिलीट कैसे करेंगे। अगर हम इंसर्ट मतलब क्रिएट करना, इंसर्ट करना, निर्माण करना, डिलीट करना। इसके बाद आता है आपका column width and row height, लंबाई और चौड़ाई कैसे बढ़ा सकते हैं। हम कॉलम के हमें कुछ ज़्यादा बड़ा लिखना है तो हम उसकी लंबाई चौड़ाई कैसे बढ़ा सकते हैं। हाइड रो एंड कॉलम, तो हम उसे छुपा कैसे, हमें हाइड करना है कॉलम रो को, उसको हमें दिखाना नहीं है तो हम किस प्रकार करेंगे। दोस्तों ये भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इससे जरूर कर लें। कॉलम रो से संबंधित क्वेश्चन आता ही है, आपको दो क्वेश्चन मिल जाएंगे रो और कॉलम से संबंधित, जो इसमें आपको इंसर्ट करने वाला दे दें या रो और कॉलम में अंतर बताइए, रो कॉलम कैसे इंसर्ट करेंगे एम एस एक्सेल में, इस प्रकार क्वेश्चन बन जाते हैं। इसके बाद रहेगा आपका दोस्तों मैंने आपको फंडामेंटल का सैंपल पेपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने आपको बता दिए और इसका मैंने आपको पेपर भी करवाया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो एक बार डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन में आप चेक जरूर कर लें। दोस्तों मैंने आपको पेपर बताया था जो जून जुलाई में पेपर हुए थे DCA फर्स्ट सेमेस्टर के, तो उसका फंडामेंटल का पेपर किस प्रकार आया था मैंने आपको वो बताया था कि इस प्रकार आपके पेपर सॉरी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पेपर में पैटर्न कैसा आता है मैंने आपको वो समझाया था। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी तो आप एक बार चेक जरूर कर लें, आपको उसमें सब कुछ समझ में आया किस प्रकार आपके पेपर आते हैं, पेपर आता है।
कितने क्वेश्चन आते हैं, कितने करने होते हैं, क्या गलती आपको पेपर में नहीं करनी, आप कैसे कर सकते हो, एक एक क्वेश्चन आपके कितनी पेज में आपको लिखना है, तो डायग्राम किस प्रकार आप डायग्राम कैसे बनाओगे इसमें, क्योंकि इसमें तो पूरा आपको याद करना होता है किस प्रकार आप चार्ट क्रिएट कर सकते हो। इस प्रकार मैंने कुछ क्वेश्चंस के आंसर जो नो कॉमनली क्वेश्चन आते हैं उनका आंसर्स भी मैंने उस वीडियो में दिए हैं, तो आप एक बार चेक जरूर कर लें। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एम एस एक्सेल 2013 में चार्ट क्या है, ये कितने प्रकार के होते हैं, किसी एक चार्ट को विजार्ड द्वारा आपको समझाना है। मैंने चार्ट भी आपको अगर समझाई, आपने वीडियो देखी हो तो इसके टाइप्स मैंने आपको बताई थी, विजार्ड द्वारा इसे कैसे क्रिएट किया जाता है मैंने आपको सब कुछ एक्सप्लेन किया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आप वो वीडियो पुरानी जरूर एक बार चेक कर लें, आपको बहुत सारी जानकारी जो कि आपके मन में डाउट होंगे वो आपको क्लियर होने वाले हैं। अगला देखेंगे एम एस एक्सेल 2013 में निम्न को आपको समझाना है, वो है column freeze, sort data, print worksheet और merge call cell, sorry merge cell, ये आपके दिए गए हैं। इसके बाद आपका unit 5 आता है एम एस पावर पॉइंट 2013 से आप क्या समझते हैं, आज पावर पॉइंट का प्रयोग कहाँ कहाँ किया जा रहा है। पावर पॉइंट ऐसे एम एस एक्सेल एक टॉपिक था आपका, एक विंडो था, इस प्रकार पावर पॉइंट भी आपका एक फंक्शन है, एक विंडो है जिसको आपको पूरा एक टॉपिक ही है जिस पे आपको काम करना होता है, डॉक्यूमेंट या कुछ भी आपको बनाना है तो आप वो वहाँ पे बना सकते हो। तो आपका ये रहेगा एम एस पावर पॉइंट 2013 में नई प्रेजेंटेशन बनाने की प्रक्रिया को आपको बताना है। मैंने आपको बोला आपसे हम प्रेजेंटेशन तैयार करते हैं इन सब चीज़ों में, तो नई प्रेजेंटेशन हम किस प्रकार बना सकते हैं। इसके बाद आपको अदवा मिलेगा एम एस पावर पॉइंट 2013 में साउंड और मूवी, 2013 में साउंड और मूवी कैसे जोड़ सकते हैं समझाइए। एम एस पावर पॉइंट 2013 में साउंड और मूवी कैसे जोड़ सकते हैं वो आपको एक्सप्लेन करनी है। पावर पॉइंट में किया जाता है कि आपके साउंड आते हैं जो कि मूवी की साउंड होती हैं, बहुत सारे साउंड मूवी में दिखाए जाते हैं, गेट बंद होने का, हवा चल रही है उसका, या किसी मारपीट का सीन हो रहा है तो उसमें आवाज़ आती है मुक्का देने की या किसी प्रकार की, ये सब साउंड यहाँ पे कैसे जोड़ा जाता है ये सब इसमें पावर पॉइंट में आपको बताया जाता है। एम एस पावर पॉइंट 2013 में निम्न को समझाइए, speaker notes, slide, slide master, slide master क्या होता है, हैंड मास्टर क्या होता है, ये सब आपको पावर पॉइंट में देखने को मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों हमारा होता है PC package के आपके कंप्लीट होता है। यहाँ पे मैंने आपको 19 क्वेश्चन बताए थे, आप देख सकते हो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, आप इन्हें एक बार जरूर पढ़ें दोस्तों, आपको पेपर में देखने को मिलेंगी। अगर आपने अभी तक I T team को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आपको इसका अगला वीडियो भी आपको बहुत जल्द ही मिलेगा, आज या कल में मिल जाएगा एम एस एक्सेस का इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का वीडियो, तो वो भी मैं उसमें भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताऊंगी यूनिट वाइज यूनिट। और दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपको शेयर करें, अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।